Hello friends, 90 word per minute editorial dictation start होगी 5 सेकेंड बाद। स्टार्ट। सारी दुनिया के साथ भारत में भी सात जून को यानी आज विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया जाएगा। यह अलग बात है कि कृषि प्रधान देश होने के बावजूद खाद्य सुरक्षा का मुद्दा अब भी हमारी व्यवस्था की सर्वोच्च प्राथमिकता में शामिल नहीं हो पाया है। खाद्य पदार्थों में मिलावट और दूषित भोजन से बीमारियाँ फैलने के आए दिन सामने आने वाले मामले इस कड़वी हकीकत की पुष्टि करते हैं। बढ़ती आबादी और बदलते वक्त के साथ देश में खाद्य पदार्थों का कारोबार जिस तेज़ी से फला फूला है, उस अनुपात में निगरानी तंत्र विकसित नहीं हो सका। आकर्षक पैकिंग में सजे बाज़ार में उपलब्ध खाद्य पदार्थों में से कितने शुद्धता और पौष्टिकता के मापदंडों पर खरे उतरते हैं, इसकी पहचान करना आसान नहीं है। संयुक्त राष्ट्र ने दुनिया में हर व्यक्ति को जोखिम रहित खाद्य पदार्थ मुहैया कराने के मकसद से विश्व खाद्य दिवस की शुरुआत की थी। भारत समेत कई विकासशील देशों में इस मकसद की मंजिल फ़िलहाल दूर नज़र आती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के यह आंकड़े चिंता बढ़ाने वाले हैं कि दुनिया में हर साल साठ करोड़ लोग खाद्य जनित बीमारियों की चपेट में आते हैं। इनमें से चार लाख से ज़्यादा की मौत हो जाती है। बच्चे इन बीमारियों की चपेट में ज़्यादा आ रहे हैं। ज़ाहिर है, बाज़ार में जो खाद्य पदार्थ बिक रहे हैं, उनमें से कई सेहत के लिहाज से सुरक्षित नहीं है। खाद्य और पेय पदार्थ बनाने वाली एक बड़ी विदेशी कंपनी ने हाल ही कबूल किया है कि उसके साठ फ़ीसद से ज़्यादा पदार्थ सेहत की मान्य परिभाषा को पूरा नहीं करते।
भारत भी इस कंपनी के लिए बड़ा बाज़ार है। देश में छः साल पहले इसके नूडल्स में सीसे की अधिकता पाए जाने पर काफ़ी हो हल्ला हुआ था। सरकार को कुछ समय के लिए इसकी बिक्री पर रोक लगानी पड़ी थी। विदेशी कंपनियां ही नहीं, देसी कारोबारी भी मिलावटखोरी में पीछे नहीं हैं। तीन साल पहले Food Safety and Standards Authority of India ने सर्वे में चौंकाने वाला खुलासा किया था कि देश में बिक रहा पचास फ़ीसदी दूध मिलावटी पाया गया। भारत में 2013 में जब खाद्य सुरक्षा कानून बना था तो उम्मीद जगी थी कि खाद्य सुरक्षा की दिशा में प्रभावी कदम उठाए जाएंगे। बाद में कई राज्यों ने भी खाद्य पदार्थों में मिलावट के खिलाफ कड़े प्रावधान लागू किए। कुछ राज्यों में तो मौत की सज़ा तक के प्रावधान है, पर अब तक ऐसा एक भी मामला सामने नहीं आया कि किसी को मिलावट करने पर कड़ी सज़ा सुनाई गई हो। घी, तेल, मावा, पनीर, बेसन, मसालों आदि में मिलावट के मामले आए दिन सामने आते रहते हैं। खाद्य आपूर्ति विभाग और दूसरी सरकारी एजेंसियां सिर्फ पर्व त्योहार पर सक्रिय नज़र आती हैं। इस सक्रियता का मकसद मिलावटखोरी पर लगाम कसना कम, विभागीय लक्ष्यों की खानापूर्ति ज़्यादा जान पड़ता है। खाद्य पदार्थों की सतत निगरानी की व्यवस्था बेहद ज़रूरी है। इसके अभाव में खाद्य सुरक्षा मृग मरीचिका ही बनी रहेगी। स्टॉप।